दोस्तों 9 सितंबर उन्नीस को अमृतसर में जन्मे Akshay Kumar का वास्तविक नाम राजीव हरिओम भाटिया है। दिल्ली के चांदनी चौक में बचपन गुजारने के बाद Akshay मुंबई आए और डॉन बॉस्को स्कूल तथा गुरु नानक खालसा कॉलेज में पढ़ाई की। Akshay Kumar ताइक्वांडो में ब्लैक बेल्ट हैं। मार्शल आर्ट्स में उनकी गहरी रुचि है। बैंकॉक में मार्शल आर्ट सीखने गए और खाली समय में उन्होंने शेफ और वेटर की नौकरी भी की। Akshay Kumar मुंबई आकर मार्शल आर्ट्स का प्रशिक्षण देने लगे। उनके एक विद्यार्थी ने, जो कि एक फोटोग्राफर था, Akshay को कहा कि वे दिखने में हैंडसम हैं और उन्हें मॉडलिंग में किस्मत आजमाना चाहिए। मॉडलिंग में जल्द ही Akshay को मौका मिल गया। मॉडलिंग के लिए उन्होंने दो दिन की शूटिंग की और उन्हें इतने पैसे मिल गए जितना वे मार्शल आर्ट सिखाकर महीने भर में कमाते थे। बस फिर क्या था, अक्की ने फैसला कर लिया कि ये मॉडलिंग और फिल्म लाइन ज़्यादा अच्छी है। Akshay मॉडलिंग के साथ साथ फिल्म निर्माताओं के दफ्तर में भी चक्कर लगाने लगे। एक बार बेंगलोर उन्हें एक विज्ञापन की शूटिंग के लिए जाना था और Akshay फ्लाइट्स मिस कर गए। खाली वक्त का उपयोग करते हुए वे एक फिल्म निर्माता के दफ्तर में काम मांगने गए और उन्हें शाम को ही प्रमोद चक्रवर्ती की फिल्म दीदार में हीरो का रोल मिल गया। Akshay Kumar ने महेश भट्ट की फिल्म आज उन्नीस सौ सतासी में एक मार्शल आर्ट्स इंस्ट्रक्टर की छोटी सी भूमिका निभाई थी, जो मात्र सात सेकंड की थी। Akshay Kumar को जब पता चला कि राजेश खन्ना जय शिव शंकर नामक फिल्म बनाने जा रहे हैं और उन्हें एक युवा कलाकार की ज़रूरत है, तो वे काका के दफ्तर जा पहुंचे। दो तीन घंटे तक उन्होंने इंतजार किया, लेकिन राजेश खन्ना उनसे मिले बिना ही चले गए। Akshay Kumar कहते हैं कि उन्होंने उस दिन सपने में भी नहीं सोचा था कि वे एक दिन राजेश खन्ना की बेटी से विवाह रचाएंगे। बतौर हीरो सौगंध उन्नीस सौ इक्यानवे रिलीज होने वाली Akshay Kumar की सबसे पहली फिल्म थी। Akshay Kumar के पैर जब बॉलीवुड में जम गए और धड़ाधड़ फिल्मों के ऑफर आने लगे तो उन्होंने ढेर सारी फिल्में साइन कर ली। उन्नीस सौ चौरानवे में तो ये हाल था कि Akshay Kumar की चार पाँच नहीं बल्कि ग्यारह फिल्में रिलीज हुई थी। इनके नाम है ऐलान, ये दिल लगी, जय किशन, मोहरा, मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी, इक्के पे इक्का, अमानत, सुहाग, जख्मी दिल, जालिम, हम हैं बेमिसाल। Akshay तेज गति से काम करना पसंद करते हैं। यही वजह है कि अभी भी उनकी वर्ष में तीन से चार फिल्में रिलीज होती हैं। Akshay Kumar बड़े दिल फेंक रहे हैं। पूजा बत्रा, रवीना टंडन, शिल्पा शेट्टी के साथ उन्होंने जमकर रोमांस किया। इसके बाद ट्विंकल खन्ना ने Akshay की लाइफ में एंट्री ली। Akshay से शादी करके ही मानी। शादी के बाद भी Akshay का नाम प्रियंका चोपड़ा से जोड़ा गया। दोनों ने कुछ फिल्में भी की। कहा जाता है कि ट्विंकल खन्ना ने Akshay Kumar को कहा कि वे प्रियंका के साथ कभी काम नहीं करेंगे और उनकी बात का Akshay अब तक पालन कर रहे हैं। खिलाड़ियों का खिलाड़ी में जो रोल रेखा ने निभाया था, उन उससे पहले डिम्पल कपाड़िया को ऑफर किया गया था। डेट्स की समस्या होने के कारण डिम्पल वो फिल्म नहीं कर पाई। इस फिल्म में रेखा और Akshay के बीच एक हॉट गाना फिल्माया गया था।
अब सबका मानना है कि अच्छा ही हुआ कि वो फिल्म डिंपल ने नहीं की। डिंपल के घर के सामने से जब भी Akshay Kumar गुजरते हैं तो वे कार से ही फ़ोन पर डिंपल को खिड़की में आने के लिए कह देते हैं और कार में बैठे बैठे ही डिंपल को नमस्कार कर लेते हैं। उनकी आठ फिल्मों के नाम में खिलाड़ी शब्द आया है, इसलिए Akshay Kumar को खिलाड़ी कुमार भी कहा जाता है। खिलाड़ी शब्द वाली ज़्यादातर फिल्में हिट रही हैं। खिलाड़ी उन्नीस सौ बानवे, मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी उन्नीस सौ चौरानवे, सबसे बड़ा खिलाड़ी उन्नीस सौ पचानवे में, खिलाड़ियों का खिलाड़ी उन्नीस सौ छियानवे में, मिस्टर एंड मिसेस खिलाड़ी उन्नीस सौ सत्तानवे में, इंटरनेशनल खिलाड़ी उन्नीस सौ निन्यानवे में, खिलाड़ी चार सौ बीस दो हज़ार में और खिलाड़ी सात सौ छियासी दो हज़ार बारह में जैसी खिलाड़ी वाली फिल्मों में अकी ने काम किया है। खिलाड़ियों के खिलाड़ी में Akshay के नाम पर एक गीत है जिसमें बताया गया है कि बिना किसी गॉडफादर या रिश्तेदार के उन्होंने अपनी जगह बॉलीवुड में बनाई है। गीत के बोल हैं, ना हम अमिताभ, ना दिलीप कुमार, ना किसी हीरो के बच्चे, हम हैं सीधे साधे Akshay Akshay. हेरा फेरी 2000 में आई थी। Akshay Kumar के करियर का टर्निंग पॉइंट साबित हुई थी। इस दौर में एक्शन और फार्मूला फिल्मों का असर कम हो रहा था। सनी देओल, सुनील शेट्टी, गोविंदा Akshay Kumar के करियर पर ग्रहण लगने लगा था। हेरा फेरी के जरिए Akshay ने साबित किया वे कॉमेडी भी अच्छी कर लेते हैं। इसके बाद उन्होंने कई हास्य फिल्मों में काम किया। Akshay बेहद अनुशासित तरीके से ज़िंदगी जीते हैं। उनके जागने और सोने का समय तय है। रात को साढ़े नौ बजे वे बिस्तर पर चले जाते हैं और सुबह चार बजे उठते हैं। यदि रात को सोने में देर भी हो जाए तो भी वे चार बजे ही उठते हैं, इसलिए फिल्मी पार्टियों से दूर रहते हैं। अपनी डाइट को लेकर भी वे बेहद सतर्क रहते हैं। बॉलीवुड में आमतौर पर दोपहर में काम शुरू होकर देर रात तक चलता है, लेकिन Akshay Kumar यदि फिल्म में हो तो पूरी यूनिट को सुबह काम पर पहुंचना होता है। वर्ष में दो बार वे घूमने जाते हैं, एक बार पत्नी ट्विंकल खन्ना, बेटे अराव और बेटी नितारा के साथ और दूसरी बार अराव के साथ। ज़्यादातर वह ऐसा देश चुनते हैं जहां उन्हें कोई नहीं जानता हो। वे वहां कार में घूमते हैं, रोड साइड होटलों में रुकते हैं और ज़िंदगी को नज़दीक से जानने की कोशिश करते हैं। Akshay Kumar की बेटी का नाम नितारा है, जो अपने पापा को अकी बेटा कहकर बुलाती है। अराव के बारे में Akshay Kumar के ससुर राजेश खन्ना ने भविष्यवाणी की थी कि वह सुपरस्टार बनेगा। Akshay Kumar अपने बच्चों को मीडिया से दूर रखते हैं। उनका मानना है कि इससे उनका बचपन सामान्य रहेगा। आउटडोर गेम्स और स्टंट करना उन्हें बेहद पसंद है। खिलाड़ियों का खिलाड़ी की शूटिंग के दौरान Akshay ने अंडरटेकर नामक पहलवान को उठा लिया था, जिससे उन्हें कमर में दर्द की लंबे समय तक शिकायत रही। अपने इसी स्वभाव के कारण Akshay ने खतरों के खिलाड़ी फियर फैक्टर नामक टीवी शो से जुड़ना पसंद किया और इसको होस्ट भी किया। महिलाओं की Akshay बेहद इज्जत करते हैं और उन्हें पुरुषों से ज़्यादा ताकतवर मानते हैं। शायद इसलिए वो अपनी बहन, माँ, पत्नी, बेटी और सास की बेहद नज़दीक हैं।
Akshay Kumar बॉलीवुड इंडस्ट्री में खान एक्टर्स यानी शाहरुख खान, सलमान खान और आमिर खान से भी पुराने हैं। उन्नीस सौ चौरानवे में Akshay Kumar की कुल 12 फिल्में रिलीज हुई थी। बॉलीवुड में सबसे बड़ी फिल्म सीरीज Akshay Kumar के नाम है। Akshay अब तक खिलाड़ी सीरीज की आठ फिल्मों में काम कर चुके हैं। Akshay Kumar को फिल्म अजनबी के लिए फिल्म फेयर बेस्ट विलन का अवार्ड और गरम मसाला के लिए बेस्ट कॉमेडी एक्टर का अवार्ड मिल चुका है, लेकिन आज तक उन्हें कभी बेस्ट एक्टर का अवार्ड नहीं मिला। दोस्तों, Akshay ना तो शराब पीते हैं और ना ही सिगरेट। खिलाड़ी कुमार बॉलीवुड के सबसे ज़्यादा इनकम टैक्स भरने वाले एक्टर हैं। उन्नीस सौ बानवे में आई आमिर खान की सुपरहिट फिल्म जो जीता वही सिकंदर में दीपक तिजोरी वाले रोल के लिए Akshay Kumar ने भी ऑडिशन दिया था, लेकिन वो रिजेक्ट हो गए थे। जहां एक तरफ बॉलीवुड एक्टर्स को रात भर पार्टी करने का शौक है, वहीं दूसरी तरफ Akshay को जल्दी सोकर सुबह पाँच बजे उठने की आदत है। वो सारे इंटरव्यू और मीटिंग सुबह सुबह ही करना पसंद करते हैं। दोस्तों, Akshay Kumar की गर्लफ्रेंड की लिस्ट में पहली गर्लफ्रेंड रही है मॉडल अभिनेत्री पूजा बत्रा। फिल्मों में आने से पहले Akshay मॉडलिंग के दिनों में उनके साथ खूब प्यार के पिंगे बढ़ा रहे थे, लेकिन फिल्मों की सेल्यूलाइट की जादूगरी में Akshay इस कदर खोए कि दोनों के बीच दूरियां और अलगाव की खाई बढ़ती चली गई और एक दिन प्यार के बंधन में बंधी उनकी हुई सगाई के साथ रिश्ता भी टूटकर बिखर गया। Akshay रोमांस के एक ऐसे खिलाड़ी बन गए थे कि एक ही समय में वे दो खूबसूरत और ग्लैमरस एक्ट्रेस रवीना टंडन और शिल्पा शेट्टी को डेट कर रहे थे, लेकिन Akshay की फितरत से वाकिफ होते हुए ही इनके साथ के रिश्तों में खटास पड़ी। शिल्पा के साथ तो सगाई भी हुई थी, जिसका कबूलनामा शिल्पा ने खुद किया था, लेकिन Akshay के दिल फेंक रवैये के चलते उनके प्यार के रिश्ते का नाम ही नहीं मिल पाया था। खिलाड़ियों के खिलाड़ी फिल्म की शूटिंग के दौरान बॉलीवुड की एवरग्रीन अदाकारा रेखा के साथ Akshay का रोमांस खूब लाइमलाइट में रहा। चूंकि रेखा उम्र में Akshay से काफ़ी बड़ी थी, इस कारण ये अफेयर विवादों में ही घिरा रहा। मीडिया ने उनकी मोहब्बत को खूब हवा दी। उन दिनों रेखा Akshay अपने संबंधों पर कुछ भी कहने से बचते रहे और ये हमेशा अनकहा व उलझा ही रहा। ट्विंकल खन्ना के साथ शादी होने के बाद भी हीरोइंस को लेकर आकर्षण कम न हुआ। प्रियंका चोपड़ा के साथ प्यार काफ़ी परवान चढ़ा। वैसे शायद बहुत कम लोग जानते हैं कि Akshay Twinkle से शादी नहीं करना चाहते थे, पर उनकी मां डिम्पल कपाड़िया के दबाव के आगे Akshay को झुकना पड़ा और ट्विंकल से शादी करनी ही पड़ी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि Akshay Kumar की कुल चल अचल संपत्ति करीब दो सौ तिहत्तर मिलियन यानी लगभग 2000 करोड़ रुपए हैं। Akshay Kumar को लेकर एक दिलचस्प किस्सा भी काफ़ी मशहूर है। एक अवार्ड फंक्शन के समय ऑर्गेनाइजर चाहते थे कि Akshay Kumar शो के अंत तक रहे, तब उन्होंने एक शर्त रखी कि बेस्ट एक्टर का अवार्ड उन्हें ही दिया जाए। उसी दौरान उनकी Singh is king film release हुई थी। यह साल 2009 की बात है, पर उसी साल ऋतिक रोशन की जोधा अकबर और आमिर खान की गजनी मूवी भी रिलीज हुई थी और लोगों को बेहद पसंद आई थी। ऑर्गेनाइजर ने तय किया था कि ऋतिक रोशन तो आएंगे ही नहीं, तब Akshay Kumar को अवार्ड दे देंगे, लेकिन ऋतिक आए और Akshay ऋतिक दोनों ही फंक्शन में मौजूद रहे। तब ऑर्गेनाइजर ने बेस्ट एक्टर का अवार्ड ऋतिक को दे दिया और मोस्ट पॉपुलर एक्टर का अवार्ड Akshay Kumar को दिया। Akshay इस बात से बेहद नाराज हुए, पर उन्होंने उसे भी स्मार्टली हैंडल करते हुए अवार्ड आमिर खान की गजनी फिल्म की बेइंतहा तारीफ़ करते हुए आमिर खान को दे दिया। तो दोस्तों, आपको Akshay Kumar कैसे लगते हैं और उनकी कौन सी फ़िल्म आपको ज़्यादा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।